मॉडल वर्ब का यूज़ कैसे करेंगे, इस चीज़ के बारे में बहुत से बच्चों को कन्फ्यूज़न रहता है कि useofmay एग्जैक्टली हमें कब कब करना है, किस किस जगह पे करना है, क्या इसके सिचुएशंस होती हैं कि हमें इसे यूज़ करना चाहिए और बेसिकली इसका अर्थ क्या होता है। तो चलिए आज इसी के बारे में बात करेंगे कि useofmay कैसे किया जाए और किन जगहों पे इसे लगा सकते हैं। तो बिना किसी फर्दर डिले के चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले ये समझ लें कि जब हम may का यूज़ करते हैं तो may का मतलब होता है किसी संभावना को प्रकट करना, यानी ऐसा कुछ शो करना कि वो निश्चित नहीं है, यानी डेफिनेट नहीं है, ऐसी कुछ कंडीशन को शो करना। जैसे कहा जा रहा है it may rain, तो it may rain का मतलब क्या होता है, बारिश हो सकती है। तो जनरली उन चीज़ों पे हमें इनका यूज़ करना है जो चीज़ें हमारे कंट्रोल से बाहर हो। जैसे बारिश होने का प्रक्रिया जो है, क्या वो हमारे कंट्रोल में है? अगर हम कह दें कि बारिश होगी तो क्या संभव है कि होगी? संभावना ऐसी होती है, यानी श्योर नहीं होते हम कि बारिश होने की पूरी पॉसिबिलिटीज़ हैं, कंफर्म। तो जहाँ पे संभावना बनती है, जहाँ हम डेफिनेट नहीं होते हैं, श्योर नहीं होते हैं, उस जगह पे सबसे पहला यूज़ होता है कि may यूज़ करना है। जैसे it may rain, तो it may rain का मतलब है बारिश हो सकती है। May का जो एग्जैक्ट अर्थ है वो आता है सका, यानी सकना या कोई चीज़ का हो सकना, कोई चीज़ का समझ सकना, देख सकना, इस टाइप की चीज़ें, सक यानी पॉसिबिलिटी जिसे हम बोल सकते हैं, इस तरीके के अर्थ में इसे लिया जाता है। कैन का भी यूज़ हम इसी तरह करते हैं, लेकिन कैन और may का बेसिक डिफरेंस यही है कि कैन का हमें यूज़ वहाँ करना होता है जहाँ पर हम श्योर हों कि हम अपनी क्षमता प्रयोग कर सकते हैं। जैसे अगर कोई बॉक्स रखा है बड़ा सा और वो आप उठा सकते हैं तो आप बोलेंगे I can lift it, यानी मैं उसे उठा सकता हूँ, आपके अंदर वो क्षमता है। यदि आप उसे नहीं उठा सकते हैं, लग रहा है पॉसिबल की कोशिश करेंगे बट वो हो सकता है उठ भी जाए, हो सकता नहीं उठ जाए, तो आप वहाँ बोलेंगे आई may लिफ्ट it. तो इस तरह से आपको यहाँ पे चीज़ें समझनी है may और कैन का यूज़। तो it may rain tonight अगर sentence बोलते हैं तो ये sentence पूरी तरह से सही होगा, यानी कि आज बारिश हो सकती है, इस तरह से sentence को हम कह सकते हैं। अब इसी तरह अगर ये बोले हम it can rain tonight, तो ये sentence पूरी तरह से गलत होगा। रीज़न अभी सीधे से बताया कि हम किसी सामर्थ्य और किसी क्षमता को यदि अपने अंदर धारण करते हैं, यदि हमारे अंदर पॉसिबिलिटीज़ है वो कराने की, तो, तो हम उसे कैन लगाएंगे, लेकिन अगर वो हमारी क्षमता से बाहर है तो वहाँ पर may का यूज़ होगा, कैन का यूज़ नहीं होगा। फिर इसी तरह से it may fall now, ये गिर सकता है, तो ये संभावना है। जब किसी चीज़ की संभावना होती है, पॉसिबिलिटी होती है, तभी हम लोग may का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर भी हमें may इसी सेंस में यूज़ करना है। It can fall now अगर कहते हैं तो ये एक गलत sentence होगा एज पर ग्रामर रूल। तो ये चीज़ों को आप यहाँ समझना है। अब जैसे हम दूसरा यूज़ करते हैं इसका किसी को आशीर्वाद देने के लिए कि may you live long, अगर किसी को कहा तुम्हारी आयु लंबी हो, तो क्या निश्चित तौर पे आपके कह देने से किसी की आयु जो है 500 साल तक हो जाएगी? असंभव, यानी कि ऐसा नहीं हो सकता है। तो एक इस तरह से प्रार्थना होती है कि ईश्वर से हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं may you live long. अब इसी तरह से कहते हैं कि may you प्रॉस्पर, तुम समृद्धशाली बनो। तो जो भी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं वहाँ पर भी may लगाते हैं। कैन यू लिव लॉन्ग अगर कह देंगे तो सेंटेंस गलत होगा। रीज़न क्योंकि भगवान से हम किसी व्यक्ति के लिए केवल प्रार्थना मात्र कर सकते हैं, पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, निश्चित नहीं हो सकता कि मतलब हम कंफर्म बोल दें कि हाँ चलो हमने बोल दिया, अब उसके बाद आदमी पाँच सौ साल तक या हज़ार साल तक ज़िंदा रहेगा, तो ऐसा असंभव है। तो एक संभावना को प्रकट करने के लिए हम लोग may का यूज़ करते हैं। लेकिन कुछ कंडीशंस होती हैं, उन कंडीशन को भी आप समझते चलेंगे कि किन कंडीशन में इसका यूज़ किया जाना है और किस कंडीशन में नहीं क्यों यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर we eat so that we may live, अब इसका प्रयोग हम कब करते हैं, इस तरह से सेंटेंस में प्रयोग कब करते हैं, तो जब हमें कुछ ऐसा दिखाना होता है कि जो इसका प्रिंसिपल क्लॉज है, यानी कि पहला वाला सेंटेंस जिसे हम बोलते हैं, और दूसरा सेंटेंस यानी कि जो इसका सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो कि सो that या फिर दैट से जुड़ा हुआ है। ऐसे केसेस में पर्पज़ यानी उद्देश्य को हमें शो करना होता है। तो सब ऑर्डिनेट क्लॉज यानी कि जो इसका पहले वाला सेंटेंस इसके पहले जुड़ा हुआ है सबऑर्डिनेट क्लॉज में, यानी बाद वाले सेंटेंस में पहले वाले सेंटेंस के जुड़ाव होने के नाते हमें इसमें may यूज़ करना होगा, जिसमें हम एक रीज़न बताते हैं, एक पॉसिबिलिटी बताते हैं, कारण बताते हैं। इसलिए तो बेसिक तौर पे आप इसे समझ लीजिए कि अगर ये दैट या फिर सो that से जुड़ा हुआ हो तो हम उसे दूसरे वाले सेंटेंस में may का यूज़ करेंगे। रीज़न बिहाइंड इट, क्योंकि यहाँ पर ये पहले वाले का परिणाम के बारे में बता रहा है कि हम खाते इसलिए ताकि हम जी सकें। अब यहाँ पर भी श्योर नहीं है, क्योंकि खाने का मतलब ये है कि ज़िंदा रहेंगे रहेंगे, ये पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, निश्चित नहीं होता, इसलिए यहाँ पर may का यूज़ किया जाता है। ये एक दूसरी कंडीशन होती है। अगर यहाँ पे आपको करेक्शन करने को कह दिया जाए और सेंटेंस में यहाँ पर कैन दे दिया जाए तो आप कौन सा कॉन्सेप्ट लगाएंगे, इस चीज़ को यहाँ पे आपको समझना है exactly. And the next question इसी तरह से देखिए कह रहा है ही might पास, वह एग्जाम पास कर सकता है, बट, लेकिन आगे बोल रहा है किस तरीके से कि but the examination seen his seeing his intelligence I don't have I don't have much hope, कि मुझे ज़्यादा उससे आशा नहीं है। तो ऐसे सेंटेंस में क्या एग्जैक्टली शो करने की कोशिश कर रहे हैं कि जब might होती है, might का प्रयोग हम लोग कब करते हैं, जब हमें कोई संभावना किसी जगह पे बहुत कम हो, यानी कि ना के बराबर संभावना हो, और may का प्रयोग हम तब करते हैं जब हमारे पास संभावना ज़्यादा हो। तो थोड़ा सा यहाँ पे तुलना वाली बात हो गई, कोई चीज़ कम और ज़्यादा, यानी कि ये कंडीशन might की होगी और ये कंडीशन may की होगी। जब किसी कारण की किसी चीज़ को करने की संभावना ज़्यादा हो तो वहाँ पे may का यूज़ करेंगे, और संभावना थोड़ी सी कम है यानी ज़्यादा से थोड़ी कम है तो might का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर इस सेंस को यूज करते हुए हम लोग कहेंगे कि ही might पास, वह पास हो सकता है, बट सीइंग his intelligence, लेकिन देखेंगे उसकी जो बुद्धिमत्ता है, I don't have much hope, मुझे ज़्यादा आशा उससे है नहीं। तो इस केसेस में हम लोग might का प्रयोग यहाँ पर करेंगे। तो इस तरह से इसका यूज़ किया जाता है। एंड द नेक्स्ट sentence इसी तरह से कहता है कि मस्ट का प्रयोग अब कैसे करना होता है, यानी may का प्रयोग तो हम देख लिए, लेकिन मस्ट का प्रयोग क्या होता है एग्जैक्टली हम लोग जब मस्ट का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब होता है बहुत ज़रूरी कंडीशन, यानी बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन को हमें जब शो करना होता है तो हम मस्ट का प्रयोग वहाँ पे करते हैं। अब यहाँ पे ध्यान रखना है कि जब संभावना कम थी तो हम might यूज कर रहे थे, may यूज कर रहे थे, लेकिन संभावना अगर यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा हो, कन्फर्म ऐसा हो ही जाना है, तो वहाँ पे मे और might का यूज़ ना करके बल्कि हम मस्ट का यूज़ करेंगे। जैसे he stays in five year hotel and travel by flight, कि वह जहाँ यहाँ पे रुकता है और पाँच साल तक और ट्रैवल करता है फ्लाइट से, he must be very rich. अब संभावना बहुत ज़्यादा है कि जो व्यक्ति फाइव स्टार होटल में रुक रहा है और फ्लाइट से ट्रैवल कर रहा है, ज़्यादातर ऐसा कर रहा है, तो मस्ट बी रिच, वह अवश्य ही अमीर होगा। तो कोई उधार ले लेके तो इतना काम करेगा नहीं, तो ये हम मान लेंगे यहाँ पर कि संभावना इसकी ज़्यादा है कि वो वाकई अमीर होना चाहिए, अमीर होगा। अब देखिए यहाँ पे श्योर की कंडीशन नहीं है, ये भी समझ लीजिए। मस्ट का मतलब ये नहीं हो गया कि वो अमीर है ही है, हो सकता है कि वो किसी और व्यक्ति के माध्यम से ऐसी चीज़ें कर रहा हो, लेकिन हम मस्ट इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमें ये पूरा विश्वास है कि पैसा तो उसके पास एटलीस्ट आ रहा है। That means must का यूज़ वहाँ पे इस कंडीशन में हम लोग करते हैं। फिर इसी तरह से may I come in sir, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस। जनरली ये बच्चे पूछते हैं कि सर इसमें मे ही क्यों लगाया जाता है, कैन क्यों नहीं लगाया जाता। तो कैन का मतलब समझ लीजिए कि आप क्लास में घुस रहे हैं धमकी देते हुए कि हम अंदर आ सकते हैं। अगर बोलें कि can I come in sir, तो इसका मतलब हो गया हम अंदर आ सकते हैं, चाहे जो कर लो, मतलब वो कंडीशन वाली आ जाएगी, कैन हम अपनी शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं, ताकत दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे ये तो करना नहीं है, आपको ये बोलना है कि मैं अंदर आ सकता हूँ, परमिशन लेनी है, तो परमिशन लेने की कंडीशन में मे का यूज़ किया जाता है पोलाइटली, यानी कि एक प्रेम भाव से, एकदम गुस्से में नहीं कि तलवार लेके आए और बोले may I come in sir, इस तरह से। तो वो चीज़ आपका पोलाइट एक रिक्वेस्ट होना चाहिए, एक हम्बल रिक्वेस्ट होना चाहिए, that will be the may I come in sir या मे आई कम इन, इस तरह से सेंटेंस को हम बोल सकते हैं। तो ये मे का यूज़ यहाँ पर पोलाइट रिक्वेस्ट या पॉसिबिलिटीज़ के लिए भी इस तरह से किया जाता है, जहाँ पर हम सम्मानपूर्वक किसी चीज़ के बारे में रिक्वेस्ट मांग रहे होते हैं। एंड द नेक्स्ट sentence देखते हैं, do not use possibly and likely with may. May के साथ में ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है कि मे के साथ में आपको पॉसिबली और लाइकली यूज नहीं करना है। सबसे बड़ा कारण यूज ना करने का तो वो सबसे बड़ा कारण यही है क्योंकि ऑलरेडी मे और might इस बात को शो करते हैं कि संभावना को ही दिखाना है आपको, तो यहाँ पे श्योर तो होने का चांस ही नहीं है। तो लाइकली और पॉसिबली अगर अलग से यूज कर देते तो अननेसेसरी हो गया। जैसे do not not come in, अगर हम दो बार बोल दें नॉट नॉट कम इन, तो इस तरह सेंटेंस एक रॉन्ग सेंटेंस हो जाएगा ना। तो बेसिक चीज़ कॉन्सेप्ट क्या है कि एक ही जैसे वर्ड, एक ही जैसे अर्थ वाले वर्ड को एक साथ प्रयोग नहीं किया जाता। तो यहाँ पे जब हम सेंटेंस लिखेंगे we may possibly come tomorrow, तो ये सेंटेंस पूरी तरह गलत होगा क्योंकि यहाँ पे पॉसिबली यूज़ है मे के साथ में। अगर हम सेंटेंस इस तरह से लिखें कि वी मे कम टुमारो, हम कल आ सकते हैं, तो यहाँ पर मे सही है क्योंकि पॉसिबली ऑलरेडी उसी चीज़ को शो कर रहा था जो डबल मीनिंग दे रहा है यहाँ पे। And the we may possibly come tomorrow, ये सेंटेंस भी पूरी तरह से गलत होगा, यहाँ सेंटेंस पे पॉसिबली आपको यूज़ नहीं करना है। That means कि we may come tomorrow, ये sentence होगा, लास्ट वाला sentence सही है, we will possibly come tomorrow. अगर हम लोग may की जगह पे कोई और मॉडल यूज़ करते हैं तो ये sentence सही होगा, क्योंकि यहाँ पे हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं कि हम सम, जो है संभावना है हमारे कल आने की, तो यहाँ पे हमने मॉडल वर्ड चेंज कर दिया तो पॉसिबली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन may के साथ यूज़ नहीं कर सकते। ये कंडीशन आपको यहाँ पे समझनी होगी। तो I hope कि इससे आपको एक बड़ी, बहुत बड़ी कंफ्यूजन दूर हुई होगी आज की इस वीडियो में। ऐसे ही एक नए लेक्चर के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, स्टे सेफ।